आपकी स्पोर्ट से हमाई गिमपली वीडियो में दम है तो भाई आपको यहाँ पर एक ट्रक दिख रहा होगा और यह दो कार दिख रहे होगी आपको बिल्कुल पतार लग गया होगा मैं करने के अवाला हूँ यह हमारी थार और साथ में खड़िये फॉर्चुनल तो भाई जल्दी से जल्दी मैं इसमें बैठ जाता हूँ और इसको मैं चड़ाऊंगा ट्रक के उपर तो भाई ट्रक मैंने इसलिए यहाँ पर लगाया है न क्योंकि वो साइड थी न जो जहाँ पर कार जहां से चड़ाई जाती वो उच्छा था तब ही मैंने बैक करके यहाँ पर लगाया हुआ है कि कार को हम अराम से इस पर चड़ा सकें तो भाई एकदम प्रफेक्ट कार यहाँ पर चड़ गयी है तो भाई थोड़ा सा आगे से देखना पड़ेगा यह थोड़ी सी गल्थ तो नहीं लगी तो भाई यहाँ पर मैं चेक तो कर रहdid ही है अब यहाँ से मैं जल्दी से उत्तर जाए ओ भाई मैं उत्रा तो यह देखो एक साइड सेडा भी तेड़ा भी ओ गया इससाइड में देखो कम है और इससाइड में देखो ज्यादा स्पेस तो भाई कोई बात नहीं ट्रक पलड भी जाएगा तो कोई बात नहीं तो भाई जल्दी से जल्दी मैं इसमें बैट गया हूँ और इसको मैं करूंगो थोड़ा सा बैक और इसको चड़ाएंगे ट्रक की उपर तो भाई दो कार हमारी ट्रक के ऊपर चड़ जाएंगे इसके बाद हम ट्रक को लेकर जाएंगे शोरूम में वहाँ पर हमको इस दो कारों को उतारना है और वहाँ पर खड़ा करना है तो भाई यहाँ पर मैंने खड़ी तो कर दी अब जल्दी से जल्दी बंदे को उतारना पड़ेगा अप से ओ भाई कितना कितना गिरी भी निकार ओ बंदा भी गिर गिया क्या गिरा है उपर से यार थोड़ा सा मज़ा खराब हो गया तो कोई बात नहीं तो भाई आप यहां से देख सकते हैं ट्रक के यह वाले दो टायर भी उठ गये उपर पर हमको यह दो कार उतार नहीं है और हमार जो मिशन है वो कंप्लीट हो जाएगा तो भाई यह कौन सी चिंगाड़ी नहीं कर रही है और आम से लेकर जाना होगा तो भाई थार देखो उस साइड थी ना दोनों एक साइड लगी थी अब थार इस साइड हो गई है फॉर्च इसकिल से यह कंट्रोल होता है कंट्रोल होने में थोड़ी सी परशानी भी लग जाती है भाई तो भाई थोड़ी से मुझसे गलती हो गई गलती तो कोई नहीं होई पर इसमें कार जरूर आ सकती थी नहीं तो पाइक जरूर आ सकती थी साइड पे तो भाई यहाँ पर मैं ल जल्दी से जल्दी कार को तारने के लिए तो भाई मैं तो जा रहा हूं कार को तारने के लिए जल्दी से जल्दी मैं ट्रक के ऊपर चड़ूंगा और यहां पर भाई बहुत तगड़ी कलती हो गए यह एक जो थार है ना यह दोने चिपती खड़ी है एक दूसरे से तो भाई इतनी चिंता की बात नहीं है, इसे मैं हैंडल कर सकता हूँ, जो ये रेलिंग बनी है, इसके उपर से मैं चंप लगा के जुरूर चड़ सकता हूँ तो भाई, एक और पंगा है, मैं थार पे बैठी नहीं सकता, उधर से बिल गया तो, नीचे गिर जाओंगा ना, पर ये फॉर्चुनार है, इसमें मैं बैठ के पीछे को मैं चोर देख सकता हूँ, तो भाई, थार के आप टायर देख सकते हैं, उपर को उठ हैं, तो भाई, अ कोई भी फरक नहीं पड़ा, इसके उपर मैं चड़के देखूं, साइद मैं रेलिंग से टायर के उपर चड़ जाओं, तो भाई, बन जाए बात तो बहुत सही रहेगा, ओ भाई, कहां पे उठा के फेका इसने, तो भाई, थार खेरी है, हम से पंगा पंगा मतलो, हम आज क गुंडों की जैसे पसंद हैं भाई, तो भाई, ठीक है इसका भी, तो कोई बात नहीं भाई, मैं ट्रक के उपर बैटता हूँ, और ट्रक को आगे पीछी करके देखते हैं, उतर तो जाएगा राम से, तो भाई, इसको मैं पीछी को कर रहा हूँ, पर ट्रक तो पहिया, तो सकेंट का अब गेम बचा है भाई, मिशन, मिशन, दो सकेंट का अब अच्छा है, तो भाई, जो कार के कंट्रोल्स है, मुझे बहुत अच्छी तरीके से आते हैं, मैंने इस गेम को थोड़ी-थोडी देर में मैं इतना केर ला हूँ, कुछ कहने की बात नहीं, तो भाई, य तो भाई, इसमें एक कामया में ट्रक को आगे करना है बस, ट्रक को आगे करके एक रास्ता बन जाएगा, जहां से हम दो कारों को वहाँ पर बराबर एकदम खड़ा कर पाएंगे, भाई, वैसे उपर चड़ाने में दिक्कश ओते उपर नहीं चड़ पाते, यार जब ये ट राकी लग रहा था, तो भाई, मैंने ट्रक को खड़ा कर दिया, जल्दी से जल्दी मैं बैठोंगा फॉर्चुनर पर, क्योंकि मैंने ट्रक के आगे साइड में फॉर्चुनर के ड़े की थी न, पहले इसको लेकर जाओंगा, तो भाई, इसको बैक करना पड़ेगा आराम से लेकर जाओंगा, इसको भी बैक करना पड़ेगा, तो आराम से लेकर जाओंगा भाई, यह देखो यह जंप बहुत अच्छी करती है था, और मुझे मज़े मज़ा आ जाता है, पर भाई, एक कमिती फॉर्चुनर बहुत ही दूर पर खड़ी है, और भाई, इसको म प्रॉफिट आएगा, वो थोड़ा बहुत हमें भी मिलेगा, 10-20%, तो भाई, यहाँ पर तो मैंने दोनों कारों को खड़ा कर दिया, अब मैं जल्दी से जल्दी बैठूँगा, ट्रक में, और ट्रक से चलेंगे हम घर, तो भाई, ट्रक जो है न, बहुत ही एक दम बढ़ा आगे से गूमता है, फिर पीछे से पहिए गूमते हैं, देखने में मज़ा आ जाता है, तो भाई, मैं अपने घर से थोड़ी सी दूर पे हूँ, बस पहुंचने वाला हूँ, और मैं अपने घर पहुंच गया, तो भाई, एक बात बताना, आपको ये गीमपली वीडियो कै और भाई ये कमेंट कर देना